Hello friends, welcome to Ishwar academy. Once again SQL for beginners की इस Playlist में आप लोगों का मैं वेलकम करता हूं। ये video काफ़ी हेल्पफुल रहेगा अगर आप लोग बिगिनर से एडवांस में अगर काम करोगे तो उस टाइम पर इस टाइप की जो स्किल रहेगी इस video में जो बताने वाला हूँ वो डेफिनेटली आप लोगों के हेल्पफुल रहेगी। सो आई होप आप लोगों को प्रीवियस मेरे सारे वीडियोस बहुत पसंद आए होंगे, उसका कंटेंट इस तरीके से कमेंट करते रहे, ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने फ्रेंड सर्कल में अपने कलीग्स को ये वीडियोस शेयर करें जिससे मुझे ग्रो होने में हेल्प हो और मैं ऐसे ही मोटिवेशन के साथ बहुत सारे वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आऊँ, सो that आप लोगों की जो स्किल्स है प्रोग्रामिंग से रिलेटेड, डेटाबेस से रिलेटेड, वो सारी स्किल्स बढ़ाने में मैं आप लोगों की हेल्प कर पाऊँ। सो चलिए इस video में हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही अच्छी इंपॉर्टेंट टेक्निक की जो मोस्ट ऑफ द कंपनीज में जब डेटाबेस पे आप काम करते हो उस टाइम पर बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है। सो, सबसे पहले मैं डेटाबेस को कनेक्ट कर लूँगा। सो, मेरा पासवर्ड मैंने डाल दिया है। इस video में हम लोग क्या करने वाले हैं, सपोज़ जब भी हम लोग कभी बहुत बड़े डेटा पे काम करते हैं तो एट दैट टाइम हमको कभी डेटा जो है क्लाइंट से कुछ फाइल फॉर्मेट्स में मिलता है, एक्सेल शीट्स में हम लोगों को क्लाइंट डेटा प्रोवाइड करते हैं, समटाइम्स सीएसवी फॉर्मेट में होता है। तो इस तरीके से अलग अलग फॉर्मेट्स होते हैं, इन फॉर्मेट्स में हमको डेटा आता है और उस डेटा को हम लोगों को एप्लीकेशन में ऐड करना होता है। तो उस टाइम पर आप लोगों को क्या प्रोसीजर फॉलो करनी है वो प्रोसीजर हम लोग यहाँ देखेंगे। इट मीन्स कि इस video में हम लोग बात करेंगे डेटा इंपोर्ट करने की हमारे डेटाबेस में, राइट। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास में एक टेबल लगेगा। मैंने ऑलरेडी एक टेबल बना लिया है, मैं आप लोगों को उस टेबल का डिस्क्रिप्शन बता देता हूँ। सो एम्प्लॉय नाम का हमारा टेबल है। इस टेबल में हमने क्या किया है, चार कॉलम्स लिए हैं। एक कॉलम है हमारी आईडी की, सेकंड है नेम की, ई नेम, थर्ड है designation and salary. Employee info नाम का एक टेबल है हमारा। ओके, सो अब हमको क्या करना है, इस कॉलम्स में सारा डेटा हम लोगों को लेके आना है। अगर मैं आप लोगों को क्वेरी फायर करके बताऊँ इस टेबल में क्या इंफॉर्मेशन है, तो आप देखो कि ये टेबल हमारा टोटली एम्प्टी है। सो, हमने डिस्प्ले करके देखा तो आपको दिखेगा यहाँ पर किसी भी टाइप का इंफॉर्मेशन अभी यहाँ डेटाबेस के इस टेबल में स्टोर नहीं किया है, राइट। तो हमको क्या करना है, इस टेबल में हमारा डेटा हमको हमारी जो एक्सटर्नल फाइल रहेगी उस फाइल से इंपोर्ट करना है इस टेबल में। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपना टेबल सिलेक्ट करना पड़ेगा। टेबल सिलेक्ट करने के बाद में, राइट, जैसे कि आपने टेबल सिलेक्ट किया है तो आपको यहाँ पर राइट हैंड साइड में एक ऑप्शन दिखाई देगा ओके, और उस ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप लोगों को काम करना है। सपोज मैंने इस टेबल पे डबल क्लिक किया, आप इस डेटा कॉलम पे क्लिक करो या फिर यहाँ आपको एक्शन दिख रहा है, राइट। आप डेटा पे भी क्लिक कर सकते हो तो आपको ये कॉलम्स इस तरीके से दिखाई देंगी और एक्शन का टैब यहाँ पर दिखाई देगा, या फिर आप यहाँ पर भी एक्शन पे क्लिक कर सकते हो। ओके, जैसे ही आपने एक्शन बटन पे क्लिक किया तो आपको एक ड्रॉप डाउन दिखेगा। यहाँ पर मल्टीपल फंक्शनलिटीज प्रोवाइड कर रहा है ये ड्रॉप डाउन, एक्सपोर्ट है, इंपोर्ट डेटा है, table, columns and so on. But हमारा ये video का पर्पस है डेटा हम कैसे इंपोर्ट कर सकते हैं डेटाबेस में, राइट। तो इंपोर्ट डेटा पे हम क्लिक करेंगे एंड इंपोर्ट डेटा पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ कुछ स्टेप्स दिख रही है, फोर स्टेप्स है। इन फोर स्टेप्स के अकॉर्डिंग आप लोगों का जो डेटा है वो किसी एक्सटर्नल फाइल से इंटरनल डेटाबेस में हम लोगों को इंपोर्ट करना है। तो उसके लिए यहाँ पर ये जो पहली स्टेप है हमको यहाँ पर देखना है कि हमको क्या करना है, राइट। तो क्योंकि मैंने ऑलरेडी मेरा जो फाइल का डेटा है वो हमारे डेस्कटॉप फाइल पे एक मैंने बना के रखी है, मैं आप लोगों को फाइल बता देता हूँ। मैंने डेस्कटॉप पे एक एक्सेल फाइल बनाई है जिसका नाम है एम्प्लॉय, एंड इस फाइल में मैंने कुछ कॉलम्स लिए हैं और उस कॉलम्स में दस रिकॉर्ड्स लिए हैं। कॉलम्स है हमारे E M P I D, E M P name, role and salary, right. और इन सारी कॉलम्स में अपने अपने हिसाब से कुछ वैल्यूज इंसर्ट की हुई है। ये डमी डेटा है, अब जरूरी नहीं है कि दस वैल्यूज ही रहेगी। आपके पास में जो डेटा आएगा क्लाइंट से वो मे बी टेन लैक्स रिकॉर्ड्स का हो सकता है, वन लैक्स रिकॉर्ड का हो सकता है, तो डेटा कितना भी बड़ा हो सकता है। तो उस टाइम पे हम लोगों को किस चीज़ को यूज़ करनी है, तो ये हम लोग SQL Developer से करने वाले हैं। ओके, आप कमांड प्रॉम्प्ट से भी कर सकते हो, एसक्यूएल का जो कमांड प्रॉम्प्ट आता है, बट हम लोग यूआई यूज़ करेंगे, सो SQL Developer. तो हमको क्या करना है, इस एक्शन पे क्लिक करना है and then import data. Import data पे जाने के बाद आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखेगा फाइल। इट मीन्स यहाँ आपको आपकी फाइल लोड करनी पड़ेगी एंड then आगे की फर्दर प्रोसेस को फॉलो करना है। सो ब्राउज पे क्लिक करने पे आपको आपके पाथ पे आपको जाना होगा। जैसे कि मेरी फाइल डेस्कटॉप पे है, आप देख सकते हो employee dot X L S S, इस पे हम क्लिक करेंगे। आप देखोगे यहाँ पर फाइल टाइप, तो यहाँ पर जितने भी फाइल टाइप्स है, ये फाइल टाइप्स आप लोगों के पास अगर है तो वही फाइल टाइप्स आप यहाँ पर इंपोर्ट कर सकते हो आपके डेटाबेस में। आप देखोगे एक्सएसएल है, देन एक्सएसएलएक्स है, सीएसवी फॉर्मेट भी हम यूज़ कर सकते हैं, टेक्स्ट फाइल्स है, टेक्स्ट फाइल्स भी आप यूज़ कर सकते हो, एंड देन डीएसवी। इस तरीके से ये चार फाइल फॉर्मेट्स आप लोगों को यहाँ पर यूजेबल रहेंगे डेटा इंपोर्ट करने के लिए। ओके, सो जैसे ही मैं इस फाइल को ओपन करूँगा तो आपको दिखाई देगा यहाँ पर उस फाइल के अंदर का पूरा डेटा, राइट। ये उसका पाथ है।
अब हमको आगे के जो ऑप्शन है उस पर ध्यान देना है। और यहाँ दिख रहा है आपको पहला ऑप्शन हेडर और ये क्लिक दिख रहा है। इट मीन्स जब हम लोग इस फाइल को हमने बनाया था तो इस फाइल में आप देखोगे कि ये फर्स्ट लाइन है हमारा डेटा रिप्रेजेंट कर रही है। इट मीन्स कि इस कॉलम में किस टाइप की वैल्यूज है, इस कॉलम में किस टाइप की वैल्यूज है एंड सो ऑन। तो हमको इस हेडर पे ध्यान देना है कि ये जो पहली रो है, ये पहली रो हमारी एज ए हेडर ट्रीट करना है या फिर हम लोगों को without header as a value as a record treat करना है। अगर मैं इसको डीसिलेक्ट करूंगा तो आप देखोगे कि जो पहली रो है हमारी E M P I D की वो कुछ अलग दिखाई देगी। सो, यहाँ पर ये पहली रो एज अ रिकॉर्ड हमारी आ जा रही है और जो गलत है तो इट मीन्स हमको ये करना है कि ये जो रो है हमारी इसको एज अ हेडर ही ट्रीट करना है। ओके, देन है option skip rows. It means कि आप कौन से नंबर की रोज को स्किप करना चाहते हो, कितनी रोज स्किप करना चाहते हो। फॉर एग्जांपल अगर मैंने फाइव लिया तो आप देखोगे कि हमारी स्टार्टिंग की जो फाइव रोज है विथ हेडर सारी की सारी स्किप हो गई है और जो फिफ्थ नंबर की रिकॉर्ड है वो हमारा एज ए हेडर दिख रहा है। अगर मैं इसको क्लिक करूँ तो आपको हेडर के कॉलम्स अलग अलग दिखाई देंगे। ओके, ये कॉलम नेम्स हमारे इस डेटाबेस के इंटरफेस से बने हुए हैं, बट हमको ऐसा नहीं करना है, हम स्किप रो नहीं करने वाले, हमको सारा डेटा चाहिए। ओके, देन यहाँ पे आपका फाइल फॉर्मेट दिखाई दे रहा है एंड आपको कितनी रोज प्रीव्यू करनी है यहाँ पर ये प्रीव्यू सेक्शन में उसकी ये लिमिट हम सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल फाइव किया तो आपको फाइव रोज दिखेगी। हमारे इस फाइल में दस है तो हम लोग दस रिकॉर्ड्स को डिस्प्ले कर रहे हैं, राइट। देन नेक्स्ट हमको करना है इस बटन पे क्लिक। इस बटन को क्लिक करते ही आपको यहाँ पर दो ऑप्शंस पूछेगा कि आपको कौन सी मेथड अप्लाई करनी है। एक ऑप्शन है आपकी इंसर्ट मेथड और एक है इंसर्ट स्क्रिप्ट। इंसर्ट मेथड में आप लोगों को कुछ नहीं करना है, आप सिंपली ये सिलेक्ट कर सकते हो और आपको कितनी रोज इंपोर्ट करना है आप यहाँ से बता सकते हो। बट अगर आपने इंसर्ट स्क्रिप्ट मेथड यूज की तो इससे क्या होगा कि पहले आपकी स्क्रिप्ट रेडी होगी इंसर्ट कमांड से रिलेटेड एंड देन आप उस स्क्रिप्ट को आपके वर्कशीट पे जाके फायर कर सकते हो, राइट। तो अभी हम लोग इंसर्ट ऑप्शन से जाएंगे एंड देन कितनी रोज आपको इंपोर्ट करना है वो आप डिसाइड कर सकते हो। अभी हम सारी रोज इंपोर्ट करेंगे, देन क्लिक करना है नेक्स्ट पर। नेक्स्ट पर क्लिक करने पे आपको ये विंडो मिलेगी, यहाँ पर ऑप्शन है चूज कॉलम्स। इट मीन्स कि आपको कौन कौन सी कॉलम्स में का डेटा फेच करना है। समटाइम्स ऐसा होता है कि हम लोगों को कोई सिलेक्टेड कॉलम्स की ही वैल्यूज होनी होती है, बट अभी हम लोग पूरे कॉलम्स की वैल्यूज को इंपोर्ट कर रहे हैं सो दैट हमारे ये सारी कॉलम्स यहाँ रखेंगे हम लोग। ओके, एंड देन हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये जो हमारी लास्ट स्टेप है, ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। हमारे जो फाइल है उस फाइल में की कॉलम्स आपको यहाँ पर दिखाई देगी एंड उस फाइल में की कॉलम्स का नाम और हमारे डेटाबेस के अंदर के टेबल का नाम अगर सिमिलर नहीं है तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सिंपली हमको हमारी जो एक्सटर्नल फाइल रहेगी उसमें की कॉलम्स को मैप करना होगा डेटाबेस के टेबल के कॉलम्स के according. Okay, so for example यहाँ पे EMP ID ये हमारा एक्सेल शीट में का कॉलम का नेम है, इसको हमको टारगेट टेबल की कॉलम के साथ मैच करना है, तो हम लोग मैच करेंगे इसको आईडी के साथ में, राइट। यही प्रोसीजर हम लोग फॉलो करते जाएंगे बाकी के लिए भी। सो EMP नेम पे हम लोग क्लिक करेंगे। सो EMP नेम पे क्लिक करने के बाद इसको किसके साथ हमको टारगेट करना है, तो टेबल में कॉलम है हमारा ई नेम। देन हम लोग रोल पर क्लिक करेंगे तो आप देखोगे कि यहाँ पर डेजिग्नेशन कॉलम हमने बनाया है डेटाबेस के टेबल में। एंड देन लास्टली सैलरी पे जब हम क्लिक करेंगे तो हमको यहाँ सैलरी कॉलम मिलेगा, राइट। अब यहाँ जितनी भी एरर्स थी वो सारी एरर्स चले गई क्योंकि हमने हमारे सारे कॉलम्स को मैप कर दिया है। नाउ हमारा काम है अब नेक्स्ट पर क्लिक करना। जैसे ही हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो उस हिसाब से आगे की प्रोसीजर फॉलो होगी। आप यहाँ पर मैच बाय नेम, पोजीशन ये भी कर सकते हो, बट मैं नेम के साथ ही जाऊंगा। एंड जैसे ही मैंने नेक्स्ट किया तो आपको यहाँ पर कुछ समरी बताएगा कि आपका डेटा कहाँ से इंपोर्ट होने वाला है, कौन-कौन से कॉलम्स जो हमने सिलेक्ट किए, EMP ID पर ID कॉलम में जाना चाहिए डेटा, EMP नेम का डेटा ई नेम में जाना चाहिए, रोल का डेटा डेजिग्नेशन कॉलम में एंड सैलरी का डेटा सैलरी कॉलम में इंपोर्ट होना चाहिए, राइट। और सारी कॉलम सिलेक्ट की है इसलिए ये दिखा रहा है। अगर हमने कोई कॉलम मिस की होती, कोई कॉलम स्किप की होती तो उसका डेटा हमको यहाँ पर दिखाई देता, राइट। एंड देन फिनिश। जैसे ही हम फिनिश करेंगे तो आपको एक डायलॉग बॉक्स पॉपअप होगा जिसमें आपको मैसेज आएगा कि task successful and import committed. तो हमारा सारा डेटा जो है ये टेबल एम्प्लॉय इन्फो में आ चुका है। अब हमको इसको ओके करना है। ओके करने के बाद अब हम इसको फिर से रन करके देखेंगे स्क्रिप्ट को और देखेंगे हमारा डेटा आया है कि नहीं आया। प्रीवियसली जब हमने स्टार्ट किया था तो हमारा टेबल पूरा एम्प्टी था। अब हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो कि आपकी सारी की सारी वैल्यूज़ इस टेबल में आ गई है, जो वैल्यूज़ आप लोगों की एक्सेल शीट में है, राइट। तो मैं आप लोगों के सामने एक्सेल शीट भी ला लेता हूँ जिससे आपको कंपेयर करने में ईजी जाएगा। सो ये हमारी एक्सेल शीट है और इस एक्सेल शीट का डेटा आपका इस टेबल में आ गया है। सो फर्स्ट रो आप चेक कर सकते हो, Smith, tester and 25,000 and similar way में लास्ट है हमारा डेव एच आर 50,000। तो in this way we can import database data from any kind of file जो एक्सटर्नल फाइल्स रहेगी, राइट। तो आई होप गाइज आप लोगों को डेटा इंपोर्ट से रिलेटेड जो क्वेरीज थी वो यहाँ पर क्लियर हो गई होगी। तो इस तरीके से हम लोग SQL Developer का इंटरफेस यूज़ करके हमारा एक्सटर्नल डेटा टेबल्स में फेच कर सकते हैं, इंपोर्ट कर सकते हैं। सो, अगर आप लोगों को video पसंद आया होगा सो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे video को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। अगर आप लोग नए व्यूवर्स हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और रिंग बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। सो that मैं आप लोगों को जो भी वीडियोस यहाँ पर पोस्ट करने वाला हूँ उनकी नोटिफिकेशंस आएगी, तो आप उस वीडियोस को प्रिपेयर करके देख के आपके प्रोजेक्ट्स में, आपके कॉलेज प्रैक्टिकल्स में अप्लाई कर सकते हो और आपको काफ़ी हेल्प होगी। सो चलिए मिलते हैं अगले video में ऐसे ही। Till then good bye and take care.